सुप्रभात छात्रों, मैं आपकी हिंदी की अध्यापिका आज आप सभी को कक्षा आठ का पाठ ग्यारह पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका नाम है Manushyta. यह एक कविता है। तो आइए जानें सबसे पहले Manushyta के बारे में। तो Manushyta का मतलब होता है इंसानियत, जो हमारे अंदर परोपकार और इंसानियत की भावना जागी होती है उसे हम Manushyta कहते हैं। और किसी भी व्यक्ति के लिए, किसी भी मनुष्य के लिए उसके जीवन का आधार है Manushyta. Manushyta के कारण ही हम मनुष्य कहलाते हैं। Manushyta के कारण ही यह संसार जीने योग्य है। Manushyta हमें मानव मात्र ही नहीं, पूरे संसार में हर प्राणी से प्रेम करना सिखाता है। Manushyta के कारण ही हमारे अंदर परोपकार की भावना होती है, परंतु समाज में Manushyta की कमी दिखाई दे रही है। लोग आज दूसरे की सहायता करने को बेकार काम मानते हैं। उनके अनुसार यदि दूसरे की सहायता करने बैठे तो अपना काम रुक जाता है। दूसरे की आर्थिक सहायता के नाम पर लोग गूंगे बहरे हो जाते हैं। लेकिन हद तब हो जाती है जब वह किसी ऐसे व्यक्ति की सहायता नहीं करते जो बेबस हैं। हमने अपने लिए समाज को बनाया और हम ही इसके अंग है। यदि हम Manushyta को भूलकर खुद के लिए ही जीते रहेंगे तो हमारा समाज कैसा होगा? ना हमारा समाज होगा, ना हम अपने आप को एक सही मनुष्य कह पाएंगे। तो आइए जानें इस कविता के आधार पर। विचार लो कि मत मरत हो न मृत्यु से डरो कभी, मरो तो परंतु यूँ मरो कि याद तो करे सभी। यानी कि तुम सोच लो कि एक न एक दिन तुम्हें मरना है, इसलिए तुम्हें मौत से नहीं डरना चाहिए। मगर जब भी तुम मरो तो कुछ ऐसा करके मरो कि तुम्हें मरने के बाद भी लोग याद रखें। हुई न शिव मृत्यु तो वृथा मरे वृथा जिए, मरा नहीं वही कि जो जिया न आपके लिए। बोला अगर अच्छी मृत्यु ना हो तो उसी मौत जीने के वृथा जीना भी और मरना भी दोनों बेकार है। और वही इंसान सही मरता है जो कभी भी अपने लिए नहीं जीता है, दूसरों के लिए जीता है। यही पशु प्रवृत्ति के आप आप ही चरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। अर्थात कहने का मतलब ये है कि इंसान की पशु प्रवृत्ति कहलाएगी, यानी कि पशु ही जो सिर्फ अपने बारे में सोचता है, अपना भोजन खुद बनाता है। मनुष्य के साथ तो ऐसा नहीं है, मगर आप अगर इस तरह का अपने स्वार्थी हो जाएंगे तो आप एक पशु के समान हो जाएंगे, क्योंकि वही सच्चा मनुष्य होता है जो मनुष्य के लिए मरता है। उसी उदारता की कथा सरस्वती बखानती, उसी उदारता उदार से धरा कृतार्थ भाव मानती। यानी कि ये जो सरस्वती है, नदी है, नाले हैं, ये सब उदारता ही की कहानी बखानती है, क्योंकि ये खुद का पानी खुद के लिए नहीं रखती हैं। और ये पूरी धरती जो है ये भी अपने ऊपर सबको जो रखी हुई है उसमें भी उसकी उदारता है। वो स्वार्थी अगर हो जाए तो इस पृथ्वी पर लोग नहीं रह पाएंगे। उसी उदारता की सदा सजीव कृति तथा उसी उदार को समस्त सृष्टि पूजती। और यही सब उदारता की ही कहानी है जो पूरी सृष्टि पूरे संसार इसको पूज रही है। अखंड आत्मभाव जो असीम विश्व में भरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। यानी जो मनुष्य बिना स्वार्थ के अपने Manushyta को जताता है वही सच्चा मनुष्य होता है।
सहानुभूति चाहिए, महाविभूति है यही, वशीकृता सदैव है बनी हुई स्वयं ही। बोल रहा है कि सहानुभूति और महाविभूति भी चाहिए हमें, मगर वसी वशीकृति दया करुणा सबसे बड़ी हमारी संपत्ति है, इसलिए हमें वही चाहिए। विरुद्ध विरुद्धवाद बुद्ध का दया प्रभाव में बहा विनीत लोक वर्ग क्या न सामने झुका रहे, आह वही उदार है परोपकार जो करे, वही मनुष्य है जो कि मनुष्य के लिए मरे। बोल रहा है कि वही मनुष्य है जो हमेशा दूसरों के लिए दया करुणा करता है और सबसे बड़ी संपत्ति उसे ही मानता है। वैसे ही मनुष्य में सही होते हैं जो उदार होते हैं और परोपकारी होते हैं, इसलिए हमें वैसा ही मनुष्य बनना चाहिए जो मनुष्य के लिए मरे, इंसानियत के लिए मरे। अंतर अंतरिक्ष में अनंत देव है खड़े, समझ ही समझ ही स्वबाहु जो बढ़ा बढ़ा रहे बड़े बड़े। बोल रहा है कि हमारे अंतरिक्ष में यानी हमारे बहुत सारे देव खड़े हुए हैं, अपने बाहें फैलाए हुए। हमारा ही ये होगा कि हम अपने कदम उधर बढ़ाएं। पर, पर स्वप्रलंब से उठो तथा बढ़ो सभी, यानी एक दूसरे का सहारा पाकर हम सभी को बढ़ना चाहिए। भी अमर्त अंक में अपंग हो चढ़ो सभी। बड़ा ये जीवन में सभी जो हैं देवता की सामने सब लोग अपंग हैं। रहो नहीं हो कि एक ने काम और का सरे। बोला रहो ये नहीं कि एक से ना काम को हम पूरा करें, वही मनुष्य है जो कि मनुष्य के लिए मरे। मनुष्य मात्र बंधु है, यही बड़ी विवेक है। मनुष्य को हमेशा यही सोचना चाहिए कि वो एक बंधु के समान है, यही उसका सबसे बड़ी समझदारी है। पुराण पुरुष स्वयंभू पिता प्रसिद्ध एक है, फलानुसार कर्म के अवश्य बाह्य भेद है, परंतु अंतरैक्य में प्रमाण भूत भूत वेद है। अनर्थ है कि बंधु ही न बंधु की व्यर्था हरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। बोल रहा है सबसे बड़ा तो यहाँ पे विवेक की बात है, समझ की बात है, जो खुद को एक बंधु समझे और वही है कि जो पूरे प्रसिद्ध पिता जो है एक ही हैं। फल इसके अनुसार हम ये कह सकते हैं कि हमें हमेशा जो है हमें हमेशा ही अनर्थ है कि बंधु ही न बंधु की व्यर्था हरे, यानी कि हमें हमेशा ही दूसरों की दुख तकलीफ को हरना चाहिए, क्योंकि वही मनुष्य सच्चा मनुष्य होता है जो दूसरे की दुख तकलीफ को समझे और उसको हल करे। चलो अभिष्ट मार्ग में सहर्ष खेलते हुए विपत्ति विधा जो पड़े उन्हें धकेलते हुए। बोल रहा है कि हमें हमेशा ही कठिनाइयों के रास्तों में चलना चाहिए और विपत्तियों और बाधाओं को से टकराते हुए। घटे न हेल मेल हाँ बढ़े न भिन्न कभी, और इसके कारण हमारे हेल मेल में और हमारी एकता में कभी भी कोई दूरी नहीं आनी चाहिए। अतर्क एक पथ के सतर्क पंथ हो सभी, और इस अनचाहे अनचाहे अनजाने रास्ते के सभी एक पंथ, एक सतर्क पंथ की तरह चलें, तभी समर्थ भाव है कि तारता हुआ तरे। तभी जब सब एक साथ एकजुट होकर चलेंगे तभी इस रास्ते को, इस कठिन रास्ते को आसान से पार कर पाएंगे। वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। रहो न भूल के कभी मदान तुच्छ विपत्ति में, संत जान आपको करो न गर्व चित्त में। बोल रहा है कि हमें कभी भी भूलना नहीं चाहिए, तुच्छ विपत्ति, छोटे से छोटी विपत्ति में भूलना नहीं चाहिए। संत जान आपको करो न गर्व, और अपने आप को महान समझकर अपने आप पर कभी भी हमें गर्व नहीं करना चाहिए। अंत हो को है या त्रिलो त्रिलोकनाथ साथ में। बोरा अंक अंत में सबके साथ ही त्रिलोकनाथ है, यानी कि सबके साथ तीनों लोके के स्वामी यानी परमात्मा है। दयालु दीन बंधु के बड़े विशाल, और सबके सबके उन पर हाथ है, इसलिए हमें कभी भी खुद पर अपने ऊपर गर्व नहीं करना चाहिए। अतीव भाग्यहीन है अंधेरे भाव जो भरे, वो बहुत ही भाग्यहीन होते हैं जो अपने अंदर अंधेर भाव यानी कि अज्ञानता को भरे हुए हैं। वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे, और वही मनुष्य सही मनुष्य कहलाते हैं जो हमेशा ही परोपकार Manushyta की भावना के साथ जीते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को ये पाठ अवश्य समझ में आया होगा। इस पाठ को हर एक, इस पाठ के हर एक पंक्ति को समझने के लिए सबसे पहले इन शब्दों के अर्थ को जानें जो कि आपके पाठ्यपुस्तक में दिया हुआ है। उसके बाद आप इस कविता को पढ़कर आसानी से और अच्छे से समझ सकते हैं। धन्यवाद।